जहां पर बीजेपी के प्रशिक्षण शिवर में सिंध्या का विध्यारती भाव दिखा है प्रशिक्षण शिवर में मंच से शिवराज ने प्रशिक्षण का महतु बताया जिलाध्यक्षों के साथ नीचे बैठकर सिंध्या जी शिवराज का भाशन सुनते रहे संबिल हुए थे शिवराज ने बीजेपी में प्रिशिक्षण की परंपरा पर भाशन दिया था सुहास भगत ने जनसंग से अब तक बीजेपी के सफर को बताया है इसी और मैं बीजेपी के दो दिवसी प्रिशिक्षण शिवर में यहां पर दिग्जश नेता पहुंचे हुए हैं ट्रेनिंग केंप में भाग लेने के लिए तो अधिक जानकारी के लिए अधिक चर्चा के लिए हम बात्चीत करेंगे हमारी संबादाता जुगल से चुगल एक ट्रेनी के तौर पर यहां पर सिंधिया जी इस शिवर में शामिल हुए हैं और वैसा ही कुछ देखने को मिला जी हां देखिए निशीद रुपते जवाज बीजेपी के जिलाद देक्षो का प्रिश्क्रण शिविर था और शिविर में अभी तक दो सत्र हो चुके हैं पहला सत्र संगठन में प्रिश्क्रण के महत पर मुख्यमंती सिवरा सिंग चोहान ने जिलाद देक्षो को है और अब यह के सकते हैं कि बीजेपी की रीती नीती की जो परंपरा है जिस परंपरा के तहट इससे पहले मुख्यमंती सिवरा सिंग चोहान जब मंडल का प्रिक्षिश्क्रण कारिक्रम में शामिल हुए थे तब वो तीसरी पंक्ती में बैठे ते इससे पहले बीडी शर जो एक कार करता की होती है और एक जिलाद्देक्ष को जो ट्रेनिंग दी जा रही है वह सांसद्ट जोत्य है इस सिंद्या ने लिए और इसके लाबा फिर अगर हम बात करें सिवरा सिंग चौहान के भाशन की तो नोंने कारिकर्ताओं को में तो बताया कि प्रिक्षिक्षन होते रेने चाहिए इसके बाद संग्धन महामंत्री सुवाज भगत का सम्मोधन को जन संग से अब तक सफर पर उन्हों ने बताया कि किस तरीके से कार्य करता होने के कार्य करता हों की महनत से पार्टी ठीक है तो हम देखा है कई बार जब जब सिंध्या जी भुपाल पहुंचे हैं तब तब वो संग कारला समीधा पहुंचे हैं और आज जैसा कि हमें देखने को मिला कि नीचे बैठकान होने के ट्रेनी के तौर पर भाश्र सोना सियम श्वराच का जो बताता है कि वो भी सिंध्या भी जल्दी बीजेपी की रीती निती में ढलना चाहते हैं